Hello students, good morning व्याद के आज से हम जो है इकनोमी को स्थार्ट करेंगे ठीक है और आपके जो भी अब्जेक्टिव एक्जाम्स होते हैं उनमें इकनोमी से रिलेटिट कई साथे कुश्छन्स आते हैं जनरली एकोनोमी से जो questions होते हैं वो आपके basically related होते हैं basically related होते है current affairs से ठीक है और specially with the budget ठीक है तो जब भी budget आएगा तो उस related जो भी questions form होते हैं वो आपके exams में आते हैं ठीक है तो हम अपनी classes में जो economy के basic चीजे हैं ठीक है उन सब के बारे में step by step discuss करते चलेंगे ठीक है जिसमें हम बात करेंगे देखें जैसे आपका banking system है ठीक है जैसे banking system है banking फिर हम बात करेंगे इसमें monetary policy की ठीक है monetary policy की हम बात करेंगे इसमें इसी तरीके से जो अलग-अलग points आएंगे आपके ठीक है इसे टॉपिक से जो की रहेगा हमारा banking से लिटेट ठीक है banking इंक main heading topic है जो हमारा first topic रहेगा तो इसके अंदर हम सब division देखेंगे banking system के अंदर क्या-क्या आता है कब-कब क्या-क्या हुआ कौन-कौन सबसे घटना ही हुई और क्या-क्या developments हुई आप पास से लेके present time तक ठीक है चली शुरू करते हैं अपकी अपकी class को तो देखी banking system में जो है सबसे पहला नाम वह आता है RBI का ठीक है तो RBI क्या होता है है RBI होता है आपका Reserve Bank of India ठीक है Reserve Bank of India ठीक है और इसका जो headquarter है वो गहाँ है हूं मई में है ठीक है तो दिखिए कि RBI जो है तो कि हम पहले जो RBI के बारे में जाने से पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं banking system की history के बारे में ठीक है हम किसके बारे में देखेंगे हम देखेंगे history of banking in India जो इंडिया में जो banking की history है वो कैसी रही क्या क्या रहा हो क्या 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 events हुए ठीक है तो लिखिए जो सबसे पहली bank है first bank ठीक वो खोली गई थी उसका नाम था bank of हिंदुस्तान bank of हिंदुस्तान ठीक है और ये खोली गई थी 1770 में ठीक किसके दोरा और खोलने वाली थी एक इसकी कंपनी Alexander and Company ठीक है ये एक British कंपनी थी उसके दोरा खोली गई थी ये bank bank of हिंदुस्तान 1770 में बट ये क्या हो गई कोलाप्स हो गई कोलाप्स हो गई कोलाप्स मतलब दिवाल या होगे बंद हो गई ठीक है क्योंकि ये प्रॉपर्ली रन अप नहीं कर पाई उस टाइम पार इसके बाद प्रितो आपकी फर्स्ट बैंक जो इंडिया की रही इसके बाद जो है तीन आपकी बैंक बनी ठीक है तीन और बैंक है जो East India Company के दोरह खोली गई EIC बतलब East India Company इन्होंने तीन बैंक के खोली है आपकी तो पहली जो थी आपकी बैंक अफ बंगाल दूसरी बैंक खोली इन्होंने बैंक ऑफ बंबे बंबे ठीक है और थर्ड बैंक थी जो बैंक अफ मद्रास तो देखी बैंक बंगाल जो है यह 1806 के आसपास खोली गई और यह आपकी बैंक ऑफ बंबे जो है 1840 के आसपास खोली गई थी ठीक है तो देखें यह जो बैंक है अब देख रहे हैं कि सारी कि प्रसेडेंशीज बैंक है अब उसके बार इस इवेंट के बार फिर क्या हो कि जो 1865 के आया है यह आप कलकत्ता जो भी आप प्रणूस करें यह जो है भारत की सबसे पुरानी बैंक है जो आज भी उसी नाम से जाने जाती है ठीक है पठाँ आला कि अभी पिछले दो साल पहले ही जो मर्जर हुआ बैंक का कैसारी तो इसका नाम अब ये मर्ज हो गई है इंडियन बैंक के साथ है इंडियन बैंक के साथ है ठीक है तो इलहाबाद तो बैंक अब खतम हो गई ख्लो कौन ही बैंक है आपकी कंट्रे की ठीक है अब दिखिए इसमें जो है यह तो स्टार्ट हुई थी 1865 में ठीक है इलहाबाद बैंक उसके बाद 1894 में 1894 में एक और बैंक शुरू की गई जो थी PNB पंजाब National Bank ठीक है इसको भी आप जानते हैं इस नाम से भी अभी तक बैंक हमारी चलती आई है ठीक है यह भारत की पहली फर्स्ट इंडियन capital bank थी इंडियन capital bank थी ठीक है इसमें जो था इंडियन money ही invest की जाएगी मतलब जो भारती रुपया है पैसा है वही इस bank में जमा होगा उसी sale इंडियन और सारा व्यापर चलेगा ठीक है तो यह आपकी स्टार्ट हुई थी 1894 में ठीक है इसके बाद बात करते हैं कि इंपीरियल bank of India की ठीक है इंपीरियल bank of India कि हम किसकी बात करना जा रहे थे इंपीरियल bank of इंडिया की हम बात कर रहे हैं तो देखिए अभी हमने तीन बैंकों के नाम देखे जो था bank of मदरास, bank of Bombay and bank of कलकत्ता है ना तो उन तीनों banks को क्या कर दिया गया merge कर दिया गया merge कर दिया गया उन तीनों 21 में ठीक है और merge करने के बाद विवर्ज इसलिए कि एक रागी यह जो bank है वो central bank की तरह perform करें central bank की तरह काम करना चलू करें ठीक है इसलिए इसको merging कर दी गई पहले कहा दिए प्रसिडेंसी इस पर दी वहाँ पर ही यह perform करती थी ठीक है तो इसलिए centralization इस तरह की बैंक का कर दिया गया ठीक है अब कि आज़ादी के बाद ठीक है आफ्टर इंडेपेंडेंडेंस एक आया जिसे कहते हैं SBI Act ठीक है State Bank of India Act यह आया था आपका 1955 में ठीक है और कौन लाया था इसे Government of India लाई थी क्योंकि हमें आज़ादी मिल चुकी है भारत में सरकार बन चुकी है तो सरकार लाई थी SBI Act 1955 में ठीक है इसके तहर जो Imperial Bank of India है वो बन गया आपका State Bank of India जो आज का आप State Bank of India जानते हैं वो अर्लियर क्या था आपका Imperial Bank of India था क्लियर अब देखिए अपने कई कुछ टाइम पहले लगब छे-साथ साल पहले अपने कई पीनि बेंक्स के नाम सुने होंगे जैसे State Bank of बैंक ऑफ इंदॉर तो यह आपने कई बार नाम सुने होंगे कुछ ताइन पहले ठेक है तो यह क्या थी जो आपकी SBI है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है ना इसकी यह क्या थी सही होगी सह पार्टनर्स थी ठीक है अशोशेट बैंक थी है बट अब देखिए इसमें दो इवेंट हुए 2008 और 10 के बीच में जो आपकी सौराष्ट्र बैंक है बैंक ऑफ सौराष्ट्र बैंक ऑफ सौराष्ट्र और बैंक ऑफ इंडॉर यह दोनों मर्च कर दी गई और यह बन गई स्टेट बैंक ऑफ इंडॉर ठीक है इंडॉर बन गई शौराष्ट्र आपकी खतम हो गई ठीक उसके बाद फिर क्या हुआ कि एक तारीक हाई एक एप सारी जो बैंक है आपकी ह NatWhite को भी क्या कर दिया गया कि Mega K कर कर के डिके की कि रिकमेंडेशन पर इन सभी बैंक को कर दिया गय आपकी तर Hill 6 को आशोशेट को खदम करके पूरा कंप्लीट SBI ग्रूप बना दिया गया ठीक है अज देखिए इसमें एक चीज और हुई एक बैंक का नाम सुना होगा आपने भारतिय महिला बैंक ठीक है यह भी क्या है SBI के साथ मर्च कर दी गई ठीक है बट यह open कब हुई थी यह open ही हुई थी 2013 में ठीक है और 2017 में से मर्च कर दिया गया SBI के साथ में ठीक है तो देखिए हमने क्या बात कर ली RBI से पहले पिफोर RBI है ना RBI के आने से पहले यह नाम होने से पहले क्या था हमारे पास 1921 में Imperial Bank of Imperial Bank of India थी ठीक है शॉट में लिखा रहने Imperial Bank of India ठीक है यह क्या थी British को सर्व करती थी British सर्व करती थी उनकी सेवा के लिए उनकी कामकाच के लिए यह बैंक स्थापित की गई थी ठीक है और यह Imperial Bank कब बनी यह आपका मर्जर से बनी किसके मर्जर से जो आपकी Bank of मारास्ट सरी बंगाल Bank of Madras और Bank of Bombay थी जो उनको मर्ज करके Imperial Bank of India बनाया गया ठीक है अब यह जो मर्जर था कि इस टाइम पर जो यह मर्जर हुआ वैसे कली है ना 1921 में तो इस टाइम पर जो मर्जर हुआ था एक रिकमेंडेशन की व्यज़े से हुआ था और यह रिकमेंडेशन थी हिलिंटन हिलिंटन यंग कमिशन यंग कमिशन ठीक है इनकी रिकमेंडेशन से यह मर्जर हुआ था ठीक है अब यह क्या थी यह कमिशन में था कि भाई यह 1926 में आई थी ठीक है 1936 में यह इन्होंने कहा कि जो कमिशन ने इंक्वाईरी करेगी ठीक है भाई ब्रिटिश थी जो इस इंडिया पर ही रूल नहीं कर दे थे वह एफ्रीका के कई देशों में जो इस्टर्ड अफ्रिका यह सेंटरल अफ्रिका है वहां के देशों में भी कई जगे इनका राज चल र क्वथ क्या जाता है थे कि कॉस्ट जुब हो रिड्यूस होती रहे हो जाये इस बात के लिए इन्होंने जो मर्जचर है स्वर्श का वार कमेंड किया ठीक है यह आपके चेर्मै थे इसकgiving कि यह एडवर्ड हेलिंटन यंग ठीक है चलिए फिर हम बात करेंगे अभी जो बैंकिंग सिस्टम था जो आपका 21 के आसपास में जो चल रहा था उस टाइम पर सारे कारेकरम 26 के आसपास में तो उसके मात क्या-क्या इवेंट होते रहे और क्या-कैसे आपका आर्बियाई बना है न दिखिए एक यह राया उसके बाद 1927 में ठीक है रिकमेंडेशन कब दीगी 1926 को कि भाई कुछ आर्बियाई जैसा कुछ बनाना चाहिए ठीक तो फिर 1927 में बिल इंट्रोड्यूस हुआ का इंट्रोड्यूस ह ठीक है कि भाई जो है आर्बियाई बनाई जाए रिजर्व बैंक जैसा को सिस्टम टेवलप किया जाए कंट्री में ठीक है बट यह जो बिल है वो क्या हो गया पास नहीं हो पाया ठीक है यह फिल हो गया बिल जुटू लैक ओफ डिस एग्रिमेंट आफ ते मेंबर्स जो मे सम्मेल नहीं बढ़ा उस चीज़ पर सहमत नहीं हुए उसकी वज़े से क्या यह बिल आपका आगे नहीं बढ़ पाया ठीक है तो 1927 में जब यह ड़ाला गया तो यह फेल हो गया उसके बाद क्या हुआ 1931 यह जो तीन साल थे यहां पर क्या चल रही थी आपकी राउंड टे यॉरेक्शन में हुआ तो यहां बहुए जो है यह वाला काम नहीं हुआ उसके बाद क्या है उनिस सो तैस में फिर टाइम आया 1933 क्या इसको बिल को री इंट्रोडियूस किया गया री इंट्रोडियूस किया गया कौनसा बिल आर बी आई बिल जो रजर्व बैंक का जो बिल है उसे दुबारा से डाला गया ठीक है बाइ कमिटी कौन सी कमिटी के दर वाइट पेपर अन कमिटी के दर वाइट कमिटी बनाईगी जिसके हेड थे आपके जॉन साइमन यह वही साइमन है जिसका नारा दिया गया था साइमन गो बैक यह वही वाले साइमन है आपके ठीक है और इन्होंने भी क्या किया रिकमेंट किया कि रिजर्व बैंक जैसा कुछ खोलना चाहिए होना चाहिए ठीक है अब यह तो इंटर्डियूस किया गया फिर कुछ डिस्केशन हुआ टाइम चला फिर फाइनली जो है 1934 में यह बिल जो है वो क्या हो गया पास हो गया कि भई ठीक है फाइनली हम जो रिजर्व बैंक जो है उसे ओपन करेंगे स्टार्ट करेंगे ठीक है तो इस बिल को कहा गया और बियाई एक्ट ऑफ 1934 ठीक है अब यह जो बिल है अभी क्या करेगा इसके अंदर जो आर बियाई बनेगा आपका रिजर्व बैंक वो क्या करेगा गाइडलाइन्स देगा और फंक्शिनिंग ऑफ बैंक जो बाकी छोटे बैंक होंगे ठीक है जैसे आपका SBI होगे लाहबाद बैंक है PNB है इनको क्या गाइडलाइन्स प्रोवाइड करेगा कौन RBI की कैसे काम करना है ठीक और इस साल फाइनली जो है गवर्नर ठीक है उस टाइम क्या प्रसिडेंट नहीं हुआ करते थे तो गवर्नर जर्नल ठीक है और उस टाइम पर जो गवर्नर थे व यह थे मेजर थॉमस थॉमस फ्रीमें यह थे आपके गवर्नर जर्र secular-लॉफ इंडिया ठीक है इसके पाद फिर क्या हुआ कि 1935 का टाइम आया जब ठीक है फिर जो आपकी डब्लू सी डब्लू पी डब्लू पी सी आर है न वाइट पेपर ओन कॉंस्टिटिशनल रिफॉर्म इस कमिटी ने क्या किया पास्ट कर वा लिया किसको पास्ट कर दिया government of India government of India act 1935 तीक गौनेट फिली में हमने एक पॉलिटी में यह ड्रिक्टीMen इसकुसटिशन आ जो मैक्सिमम चीज़े अप्रॉक्षिमेट सेवंटी परसेंट आफ जो चीज़े हैं वह हमने गवर्मेंट आफ इंडिया एक्ट से ली है ठीक है तो इसी की रिकमेंडेशन से यह एक्ट भी आपका पास हुआ ठीक है जिसमें क्या है जिसके तहट एक एपरिल से आर्बी आई जो आपका आपका बर्मा जो आज कल आप मेरमार के नाम से जानते हैं उसे ब्रिटिश इंडिया से अलग हो गया वह सेपरेट हो गया इसेपरेट हो गया ठीक एक नया देश बन गया आपका ठीक बट जो आपका आर्बी आई है आर्बी आई फ़र्म हुआ ठीक है 1935 में तो उस तेम पर तो आपका बर्मा जो है इंडिया का ही पार्ट था ठीक बट जो आर्बी आई है वो आज सेंट्रल बैंक बर्मा में भी काम करता रहा कब तक तिल एप्रिल 1947 तक एप्रिल 1947 तक बर्मा में भी आर्बी आई ही वर्क करता रहा एज बैंकिंग गाइड लाइनर ठीक है फिर उसके बाद क्या हुआ कि देखें 37 के इवेंट के बाद फिर इवेंट आया आपका 1947 का फाइनली जो आपका इंडिपेंडेंस का टाइम आया इस टाइम पर क्य है इंडिया जो है भारत जो था आपका वो इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड हो गया ठीक है उसके बाद कि जो इवेंट्स रहें जो पार्ट्स रहें वह हम अभी देखेंगे आगे तो देखिए अभी तक हमने जो आर्बी में का जो फॉर्मेशन रहा है बैंकिंग स जो जो होती रहे उस अभी के बारे में तिल 1947 हमने चीज़े देख ली फिर हम आगे देखेंगे जो next classes में उसमें हम second 20 year का जो period रहेगा मतलब 1948 से लेके 1967 और फिर 1969 से लेके 1999 तक ठीक है फिर एक आपका new trend आएगा 2000 से लेके 1999 तक फिर और 2020 तक का जो event है यह 2020 year का जो event रहे इन events में banking सेक्टर में क्या क्या changes आई कौन सा planning आया कौन सा commission आया क्या recommendation आई ठीक है यह सब चीजों के बारे में हम अपनी next class में discuss करेंगे आपको काफी information मिली होगी मैं सिर्फ इसमें important चीज़े ही बताऊंगा जो आपके exam point office आपको अच्छा लगा होगा वीडियो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरू कर दें Thank you for listening